Hello students, welcome back to my YouTube channel. मैंने अपने लास्ट वीडियो में सीपीयू, उसके फंक्शंस और उसके कंपोनेंट्स को पढ़ा दिया था और आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे input devices. So let's start. तो देखिए, जो कंप्यूटर होता है ना हमारा, कंप्यूटर एक ऐसा माध्यम होता है, एक ऐसा मीडियम होता है जिसके थ्रू जो हमारे डेटा है ना, डेटा डेटा और इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो हमारे कंप्यूटर में एंटर करते हैं। तो वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि input devices are used by a person communicate with a computer. Input devices जो है पर्सन के द्वारा यूज़ किए जाते हैं कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट करने के लिए। फॉर इंस्टेंस, अ कीबोर्ड और अ माउस में an input device for a computer. एक कीबोर्ड जो है और एक जो माउस है वो कंप्यूटर के लिए इनपुट डिवाइस हो सकता है। While monitors and printers are considered output device for a computer. लेकिन जो मॉनिटर्स और प्रिंटर्स होते हैं वो कंप्यूटर के लिए आउटपुट डिवाइसेस हैं। Devices for communication between computer such as modems and network cards typically serve both input and output. लेकिन कुछ ऐसे डिवाइसेस होते हैं जो इनपुट और आउटपुट दोनों होते हैं, like modems, network cards etcetera. अब इसमें हम पढ़ेंगे बहुत तरीके के input devices, various input devices. In computing, an input device is a peripheral piece of computer hardware equipment used to provide data and control signals to an information processing. Input devices जो है एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू जो हमारा जो डेटा जो डेटा प्रोवाइड करता है, डेटा को प्रोवाइड करता है, सिग्नल्स को कंट्रोल करता है इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग को, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के लिए, ठीक है। देन हमारा इसमें आता है many input devices can be classified according to. बहुत सारे इनपुट डिवाइसेस जिसको हम क्लासीफाई कर सकते हैं, जिसको हम वर्गीकरण जिसका कर सकते हैं। पहला है हमारा मॉडलिटी ऑफ इनपुट। फर्स्ट आता है हमारा मॉडलिटी ऑफ इनपुट, यानी कि इनपुट की जितनी मॉडलिटी है, for example mechanical motion, audio, visual etcetera. Then second आता है हमारा द इनपुट इज डिस्क्रीट, यानी कि इनपुट जो है जब डिस्क्रीट है, एग्जाम्पल ई जी में लिखा गया है की प्रेसेस और कॉन्टीन्यूस ई। यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टीन्यूस यानी कि डिस्क्रीट के उसमें आते हैं की प्रेसेस और कॉन्टीन्यूस में आते हैं माउस पोजीशन, ठीक है, through degree through digitize into a discrete quantity, जिसको हम डिस्क्रीट क्वांटिटी में डिजिटाइज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। Is fast enough to consider continuous, ये यही काफ़ी काफ़ी होते हैं फास्ट काम करने के लिए, ठीक है, कॉन्टीन्यूसली। देन थर्ड आते हैं the number of degree of freedom is involve, यानी कि जो हमारी फ्रीडम की जो डिग्री होती है बिना किसी इंटरप्शन के, ये वो वो सारे नंबर ऑफ डिग्री को इन्वॉल्व करता है। इसमें एग्जांपल दिया है टू डायमेंशनल ट्रेडिशनल माइक और three dimensional navigators design for C A applications, ठीक है, कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए ये सब यूज्ड होते हैं। अब हम पढ़ेंगे कुछ इनपुट डिवाइसेस। फर्स्ट है हमारा कैमरा। कैमरा तो आप सबने देखा ही होगा अपने फ़ोन्स में, अपने कंप्यूटर लैपटॉप्स में।
ये क्या करता है, ये हमारे पिक्चर को ट्रांसमिट कर लेता है, पिक्चर्स क्लिक कर लेता है, इसके थ्रू हम पिक्चर्स क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। एक कंप्यूटर से अनदर में हम इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने पिक्चर को, ठीक है। और इसके थ्रू जो है हम शॉर्ट वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। देन आता है हमारा computer disk, C D store information. अब सी डी एक आपने देखी होगी, कुछ इस तरीके से होती थी सीडियाँ, अब तो खैर शायद आती हैं नहीं आती मुझको नहीं मालूम, लेकिन सी डी जो है इन्फॉर्मेशन को स्टोर करती थी। The C D can then be put into another computer. C D जो है हम किसी और कंप्यूटर में भी मतलब डाल कर देख सकते थे, उसकी इन्फॉर्मेशन जो होती थी उसमें। देन आता है हमारा कीबोर्ड। अब देखिए कीबोर्ड कुछ इस तरीके का होता है, इसमें बहुत सारे अल्फ़ाबेट्स होते हैं, इसमें बहुत सारे सिंबल्स होते हैं जिसको जो जिसके थ्रू हम टाइपिंग करते हैं अपने कंप्यूटर में। Keyboard, the keyboard is a way to input letters और numbers into different applications और प्रोग्राम। अब वही बात यहाँ पर कह दी गई है कि कीबोर्ड जो है एक ऐसा रास्ता है, एक ऐसा वे है जिसके थ्रू हम लेटर्स को इनपुट कर सकते हैं और नंबर्स को इनपुट कर सकते हैं डिफरेंट एप्लीकेशंस में, डिफरेंट एप्लीकेशंस में और प्रोग्राम्स के लिए, ठीक है। कीबोर्ड है also has special keys that help to operate the computer. Keyboard के पास कुछ स्पेशल कीज़ भी होती हैं, जो एक होती है ना जैसे कंट्रोल प्लस सी, ये कुछ स्पेशल कीज़ ऐसी होती हैं जो ऑपरेट करने में मदद करती है हम हमारे कंप्यूटर को। देन आता है हमारा माउस। अब माउस वो वाला माउस नहीं, चूहा वैसी वाली बात नहीं कर रहा, माउस इस तरीके के माउस की बात कर रहा है, ठीक है। ये हमारे कंप्यूटर में यूज़ होता है। Mouse, the mouse is use to open and close files. ये माउस जो है इसमें बटन्स होते हैं, ऐसे ऐसे करके हम यूज़ करते हैं। जो माउस होता है ये क्लोज, ये फाइल्स को ओपन और क्लोज करने में काफ़ी मदद करता है और इसके थ्रू हम जो है बहुत सारी कमांड्स को क्लिक कर सकते हैं और ये बताता है कंप्यूटर को कि क्या करना है, ठीक है। देन आता है हमारा डिजिटल कैमरा। डिजिटल कैमरा कुछ इस प्रकार का होता है। Digital camera, digital camera can be use to take pictures. एक डिजिटल कैमरा जो है इसके थ्रू हम पिक्चर्स ले सकते हैं। It can be hooked up to a computer to transfer the pictures. इसको हम अपने कंप्यूटर से अटैच करके, कंप्यूटर से कनेक्ट करके इसको हम इसके इसमें पिक्चर्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। Some digital cameras hold a floppy disk. कुछ कंप्यूटर, कुछ ये डिजिटल कैमरा में फ्लॉपी डिस्क होती है, ठीक है। देन आता है हमारा ड्राइंग टैबलेट। ये एक टैब ड्राइंग टैबलेट एक ऐसा होता है, drawing tablet is similar to a white board. Drawing tablet आपने वाइट बोर्ड देखा होगा ना जिसमें हम पढ़ाई करते हैं, उसी के जैसा होता है, except you use a special pen, special pen to write on it and it's connected to the computer. ये कंप्यूटर से कनेक्ट होता है और सिंगल इसमें स्पेशल पेन को हम यूज़ कर सकते हैं और ड्रॉ कर सकते हैं किसी भी इमेज को, कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं उस, ठीक है। माइक्रोफोन, माइक्रोफोन कुछ इस तरीके का होता है। Microphone is use to record sound. ये जो है हम साउंड रिकॉर्ड करने के लिए किसी किसी चीज़ को जो हम बोल रहे हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ किया जाता है। देन आता है हमारा स्कैनर। स्कैनर कुछ इस प्रकार का होता है। A scanner is use to copy pictures और other things and save them as a file on the computer. Scanner जो है वो पिक्चर्स को कॉपी करने के लिए यूज़ होता है और और चीज़ों को कॉपी करने के लिए यूज़ होता है, उसको हम सेव कर सकते हैं अपने कंप्यूटर पर एज फाइल्स बनाकर। डिस्क ड्राइव डिस्क ड्राइव कुछ इस प्रकार की होती है। Disk drive can hold a CD disk drive CD को होल्ड कर सकती है। ये इन्फॉर्मेशन को रीड करती है जो कि डिस्क पर होती है, ताकि जो हमारा कंप्यूटर है उसको यूज़ कर सके। जॉयस्टिक जॉयस्टिक कुछ इस प्रकार की होती है, नहीं इस प्रकार की होती है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक इसमें दी नहीं है क्या? Joystick is used a joystick is used to move the cursor. Joystick जो है ये कर्सर को मूव करती है इधर से एक जगह से दूसरी जगह पे। And to click on various item in programs, और प्रोग्राम में काफ़ी अलग अलग प्रकार के आइटम्स को क्लिक करती है। देन आता है हमारा टच स्क्रीन। टच स्क्रीन देखिए ये होता है touch touch screen. Touch screen एक टच स्क्रीन जो है कंप्यूटर स्क्रीन होती है, फिर कुछ कोई अदर स्क्रीन होती है that you can touch with your finger, जिसे हम अपनी फिंगर से टच कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन को एंटर कर सकते हैं उसमें। जैसे कि बैंक में एटीएम्स होते हैं, ये काफ़ी एक अच्छा एग्जाम्पल है। और लास्ट आता है हमारा बारकोड स्कैनर। एक बारकोड स्कैनर जो है वो लिटिल लेबल्स को, यानी कि छोटे लेबल्स को लेबल्स को बार कोड में जो है स्कैनर जो उसको स्कैन कर लेता है। The information is then saved on the computer. Then जो हमारी इन्फॉर्मेशन होती है वो कंप्यूटर में सेव हो जाती है। Bar code scanners are use in libraries a lot. जो बार कोड स्कैनर्स होती हैं ना, ये लाइब्रेरीज में काफ़ी यूज़ होते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, share, comment और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.